जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आज के इस वीडियो में हम Current Affairs के एक और महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, जहां से अक्सर क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। टॉपिक का नाम है बदले गए नाम। तो दोस्तों, पिछले दो से तीन सालों में जितने भी स्थानों के नाम बदले गए हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, उन सभी को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए दोस्तों, सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नाम बदलकर रखा गया है Niranjan Shah stadium. A option correct हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये कहाँ पर स्थित है ये स्टेडियम? तो गुजरात के राजकोट में स्थित है, ठीक है। और एक और फैक्ट याद रखना, ये जो स्टेडियम है ना, ये सौर ऊर्जा संचालित गुजरात राज्य का पहला स्टेडियम है। नंबर सेकंड क्वेश्चन की बात करें, पुणे के आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट स्टेडियम का नाम किस खिलाड़ी के नाम पर रखा जाएगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा जाएगा पुणे के आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट स्टेडियम का नाम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा जाएगा? तो मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर रखा जाएगा चिंतामणि द्वारकानाथ देशमुख स्टेशन, ठीक है। और दोस्तों आप लोग इनके बारे में जानते होंगे, इनको शॉर्ट में कहा जाता है सी डी देशमुख, ठीक है। और सी डी देशमुख नाम सुन के आप लोग समझ गए होंगे कि ये आरबीआई के पहले गवर्नर थे। कौन थे? आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने किस रॉकेट का उपनाम नॉटी बॉय से बदलकर डिसिप्लिन्ड बॉय कर दिया है? तो दोस्तों इसरो ने अपने रॉकेट जीएसएलवी का उपनाम नॉटी बॉय से बदलकर डिसिप्लिन्ड बॉय कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना राज्य सरकार ने राज्य का संक्षिप्त नाम टीएस से बदलकर क्या करने का फैसला लिया? तो दोस्तों तेलंगाना का जो संक्षिप्त नेम यानी कि शॉर्ट नेम था, ठीक है, वो बदल दिया है। पहले शॉर्ट नेम था टीएस, अब तेलंगाना का जो शॉर्ट नेम है ना, ये हो गया है टीजी। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन इसी क्रम में, तेलंगाना सरकार ने राज्यगान बदलने का फैसला किया है, तो तेलंगाना का नया राज्यगान क्या है? तेलंगाना का नया राज्यगान दोस्तों जय हो जय हो तेलंगाना है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और यदि पूछा जाए कि नए राज्यगान के कंपोजर कौन है, ये गाना किसने कंपोज किया है, तो एन डी श्री ने। इनका नाम याद रखना, एन डी श्री ने तेलंगाना का नया राज्य राज्यगान जो है जय हो जय हो तेलंगाना, इसको कंपोज किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में अयोध्या रेलवे जंक्शन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अयोध्या रेलवे जंक्शन का नाम बदल के कर दिया गया है अयोध्या धाम जंक्शन।
बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए उत्तर प्रदेश में कई सारे महत्वपूर्ण स्थानों के नाम बदले गए हैं, जैसे अयोध्या रेलवे जंक्शन का नाम बदल के कर दिया गया है अयोध्या धाम जंक्शन। क्या? अयोध्या धाम जंक्शन, ठीक है। अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिगढ़, झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर Veerangana Lakshmibai railway station, Faizabad railway station का नाम बदलकर अयोध्या कैंट, मुगलसराय तहसील का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय तहसील, मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन और फैज़ाबाद का नाम हो गया है अयोध्या और इलाहाबाद का नया नाम हो गया है प्रयागराज। तो ये सारे जो नाम बदले गए हैं उत्तर प्रदेश के, जो कि महत्वपूर्ण हैं, कई सारे एग्जाम में ये पूछे भी गए हैं, ठीक है, तो इनको आप जरूर याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऊधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ऊधमपुर रेलवे स्टेशन, और इसका नया नाम जो है ये शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन किया गया है, ठीक है। और ये जो रेलवे स्टेशन है ना, ये कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की उच्च स्तरीय कमेटी ने बारहवीं क्लास तक के सामाजिक विज्ञान की पुस्तकों में इंडिया शब्द की जगह किस नाम के इस्तेमाल करने का सुझाव दिया है? तो सभी लोग जानते होंगे कि अभी ये मुद्दा ही चल रहा है, ठीक है। तो एनसीईआरटी की कमेटी ने भी, कमेटी ने भी कह दिया है कि बारहवीं क्लास तक की सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल साइंस की जो बुक्स हैं ना, उनमें इंडिया शब्द की जगह भारत शब्द का यूज़ किया जाएगा। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए देश के नाम की यदि हम संवैधानिक स्थिति की बात करें तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक की जो पहली लाइन है ना, उसमें ही लिखा है कि इंडिया यानी कि भारत राज्यों का एक संघ होगा, यानी कि इंडिया दैट इज भारत, ठीक है, ये लिखा हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पुराने संसद भवन को अब किस नाम से जाना जाएगा? दोस्तों जो पुराना संसद भवन है ना, मोदी जी ने कह दिया है कि अब इसको संविधान सदन के नाम से जाना जाएगा। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिटेल से समझ लेते हैं, पुराने संसद भवन के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले। तो पुराने संसद भवन की नींव रखी गई थी 1921 में और लॉर्ड इरविन के द्वारा 1927 में इसका उद्घाटन किया गया। नींव रखी गई 21 में और उद्घाटन किया गया उन्नीस, उन्नीस सौ सत्ताईस में लॉर्ड इरविन के द्वारा। और पुराने संसद भवन के वास्तुकार पूछे जाते हैं तो एडविन लुटियन और हर्बर्ट बेकर इसके वास्तुकार हैं। और नए संसद भवन की हम बात करें तो इसका उद्घाटन सभी लोग जानते होंगे 28 मई 2023 को पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया। और नए संसद भवन की आधारशिला रखी गई थी 10 दिसंबर 2020 को मोदी जी के ही द्वारा। और नए संसद भवन के मुख्य वास्तुकार बिमल पटेल। और नए संसद भवन का जो निर्माण है ना, ये सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत किया गया। और नए संसद भवन का निर्माण किस कंपनी ने किया है? टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड कंपनी ने नए संसद भवन का निर्माण किया है। तो ये पुराने संसद भवन के बारे में और नए संसद भवन के बारे में सारे फैक्ट याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, चांद पर जिस जगह पर चंद्रयान थ्री का लैंडर लैंड हुआ है उस स्थान को किस नाम से जाना जाएगा? तो चंद्रयान थ्री का लैंडर जहां पर लैंड हुआ है ना, उस स्थान को जाना जाएगा शिव शक्ति पॉइंट के नाम से। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अभी मोदी जी ने तीन बड़ी घोषणाएं करी हैं। चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग के बाद पीएम मोदी जी ने तीन बड़ी घोषणाएं कर दी हैं। कौन कौन सी घोषणाएं कर दी हैं? एक तो कहा है कि 23 अगस्त को चंद्रयान थ्री के चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर सफल लैंड होने के उपलक्ष्य में अब हर साल राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस यानी कि नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। कब मनाया जाएगा? 23 अगस्त को मनाया जाएगा, क्योंकि तेईस तेईस अगस्त 2023 को जो चंद्रयान थ्री है ये चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड हुआ था, इसलिए 23 अगस्त को मनाया जाएगा, ठीक है। और जिस जगह पर चंद्रयान थ्री लैंड हुआ है ना, उस जगह को, उस स्थान को शिव शक्ति पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। और एक और घोषणा करी है कि जो चंद्रयान टू है, ठीक है, पहले जो लैंड हुआ था, तो चंद्रयान टू ने जिस स्थान पर अपने पद चिन्ह छोड़े थे उस स्थान को तिरंगा पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। ये तीन घोषणाएं हैं और इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दोस्तों यदि आप इसी प्रकार से डिटेल में और टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं तो हमारी Current Affairs की टॉपिक वाइज और monthly wise update e book launch हो गई है, ठीक है। जिस प्रकार से हम पढ़ाते हैं ना, बिल्कुल सेम फॉर्मेट में ऊपर क्वेश्चन रहेगा, आंसर रहेगा और उसकी सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। तो इसी फॉर्मेट में यदि आप Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, सारे ट्रेंडिंग टॉपिक पढ़ना चाहते हैं और जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उन सभी को आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारी ई बुक को आप जरूर परचेस कर लीजिए। इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है और UP GK plus UP current affairs की ई बुक भी लॉन्च हो गई है। इन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए नेक्स्ट वन की हम बात करें। बताइए, खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अस्मिता महिला लीग। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने राज्य की जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह कर दिया है? तो यूपी की सरकार ने राज्य की जेलों का नाम बदलकर कर दिया है सुधार गृह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि गोवा में है, इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा मनोहर पारिकर के नाम पर। और मनोहर पारिकर कौन थे? तो ये जो है ये गोवा के पूर्व सीएम, ठीक है। और कितनी बार सीएम रहे ये गोवा के? तो चार बार सीएम रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर रखा गया है महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डा। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ट्विटर, ठीक है। तो ट्विटर ने अपनी नीली चिड़िया वाले लोग, लोगों को किसके साथ में रिप्लेस कर दिया है? तो जो ट्विटर की नीली चिड़िया वाला लोगो था ना, लोगो था ना, ये उड़ गया है, ठीक है। और इसकी जगह पर ट्विटर ने कौन सा लोगो लाया है? तो एक्स वाला, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्विटर की स्थापना हुई थी 2006 में, हेडक्वार्टर है अमेरिका के कैलिफोर्निया में और इसके संस्थापक चार लोग हैं, जैक डॉर्सी, नूह ग्लास, एवा, एवान विलियम्स और विज स्टोन। और वर्तमान में सीईओ कौन है ट्विटर की? तो लिंडा याकारिनो सीईओ हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, होमोसेक्सुअलिटी शब्द के इस्तेमाल पर किस देश की सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा इराक की सरकार ने, ठीक है। तो अब होमोसेक्सुअलिटी शब्द जो इस्तेमाल किया जाता था, अब इसकी जगह पर कौन सा शब्द इस्तेमाल किया जाएगा? सेक्सुअल डेवियंस। कौन सा? सेक्सुअल डेवियंस शब्द इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। और जैसे होमोसेक्सुअल को क्या कहते हैं? समलैंगिकता, ठीक है। तो सेक्सुअल डेवियंस को क्या कहेंगे? यौन विचलन, ठीक है। यानी कि अब यौन विचलन शब्द इस्तेमाल किया जाएगा समलैंगिकता की जगह पर। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, केरल विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव पारित किया है? तो केरल राज्य का नाम जो है ये केरलम पर रखने का प्रस्ताव पारित किया है, ठीक है। तो केरल राज्य का नाम केरलम हो सकता है, अभी हुआ नहीं है, प्रस्ताव पारित हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने इतवारी स्टेशन का नाम बदलकर सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखने का फैसला किया है? तो इतवारी स्टेशन का नाम सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखा जाएगा, ये फैसला किया है महाराष्ट्र ने, ठीक है। और ये जो स्टेशन है ना, ये महाराष्ट्र के नागपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर? नागपुर जिले में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के हैरिस पार्क का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया? तो ऑस्ट्रेलिया का जो हैरिस पार्क है ना, इसका नाम लिटिल इंडिया रखा गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अरब देश ने अपने एक शहर का नाम बदलकर हिंद सिटी कर दिया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यूएई एक देश है, ठीक है, यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। और यूएई के एक जिला है मिन्हाद जिला, ठीक है। तो मिन्हाद जिला का नाम बदलकर क्या हो गया है? हिंद सिटी हो गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड ने अपना नाम बदलकर क्या रखा है? तो अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड का नया नाम हो गया है Adani energy solution limited. Okay, और यदि हम बात करें कि इसकी स्थापना कब करी गई थी, तो 2013 में स्थापना करी गई थी। और मुख्यालय कहाँ पर है? तो अहमदाबाद में मुख्यालय है। और यदि आपसे पूछे जाएं कि इसके अध्यक्ष कौन है, तो खुद गौतम अदानी। कौन? गौतम अदानी इसके अध्यक्ष हैं। और सीईओ कौन है? तो बिमल दयाल इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अहमदनगर का नया नाम क्या रखने का ऐलान किया है? तो अहमदनगर का नया नाम जो है ये अहिल्यानगर रखा जाएगा। ए बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society जो कि दिल्ली में है का नाम बदलकर क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा PM memorial music and library society. Next question है, अलीगढ़ नगर निगम ने सर्वसम्मति से अलीगढ़ का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव पारित किया है? तो अलीगढ़ को अब किस नाम से जाना जाएगा? हरिगढ़ के नाम से जाना जाएगा। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुंबई के बांद्रा वर्सोवा समुद्री मार्ग का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? तो बांद्रा वर्सोवा समुद्री मार्ग का नाम बदलकर रखा गया है स्वतंत्र वीर सावरकर बांद्रा वर्सोवा समुद्री मार्ग, ठीक है, स्वतंत्र वीर सावरकर शब्द आगे जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के तीसरे और भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम किस उद्योगपति के नाम पर रखा जाएगा?
करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों उद्योगपति अनिल अग्रवाल के नाम पर। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के फाउंडर और चेयरमैन हैं अनिल अग्रवाल, ठीक है, और इन्हीं के नाम पर जयपुर में चूंकि बन रहा है ना क्रिकेट स्टेडियम, और ये जयपुर में जो क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा, ठीक है। और भारत का कौन सा होगा? तो भारत का नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम के बाद दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा और इसका नाम उद्योगपति अनिल अग्रवाल के नाम पर Anil Agarwal international cricket stadium रखा जाएगा। याद रखना ये कहाँ पर बन रहा है? जयपुर में बन रहा है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने राज्य के नए सचिवालय भवन का उद्घाटन किया, तो राज्य के नए सचिवालय भवन का नाम किसके नाम पर रखा गया? तो तेलंगाना के नए सचिवालय भवन का नाम जो है ये बी आर अंबेडकर साहब के नाम पर रखा गया है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव उस समय जो थे, ठीक है, अभी आपको कमेंट करके बताना कि तेलंगाना के सीएम कौन बन गए, ठीक है। तो 30 अप्रैल 2023 को हैदराबाद में नए सचिवालय भवन का उद्घाटन किया गया और इसका नाम doctor B R Ambedkar Telangana राज्य सचिवालय रखा गया। निर्माण करने में 600 करोड़ रुपए की लागत आई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर किस स्टेडियम का नामकरण किया गया? तो रानी रामपाल के नाम पर जो रायबरेली हॉकी स्टेडियम है इसका नाम रखा गया है। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी? तो आंध्र प्रदेश की नई राजधानी होगी विशाखापत्तनम। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसी क्रम में बताइए चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर रखा गया है Shaheed Bhagat Singh international airport. C option correct हो जाएगा। बताइए पीएम मोदी ने किन पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े द्वीपों का नाम रखा है? तो किन पुरस्कार विजेताओं के नाम पर रखा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र जो कि नई दिल्ली में है का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा India international orbit arbitration centre. Next question है, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने भोपाल के इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है? तो भोपाल के इस्लाम नगर गांव का नया नाम हो गया है जगदीशपुर। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन जो कि दिल्ली में है का नाम बदलकर नया नाम क्या रखने का ऐलान किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा जो राजपथ है ना इसका नया नाम कर्तव्य पथ किया गया है। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया की नई राजधानी के रूप में किसे चुना गया? तो इंडोनेशिया की जो राजधानी है ये क्या थी? जकार्ता, ठीक है। लेकिन नई राजधानी क्या बनाई गई है? नुसंतारा। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अपनी राजधानी का नाम फिर से बदलकर अस्ताना कर दिया है? तो देखो दोस्तों, जो कजाकिस्तान है ना, इसने अपनी राजधानी का नाम बदलकर फिर से अस्ताना कर दिया है। देखिए, कजाकिस्तान की राजधानी पहले तो अस्ताना ही थी, ठीक है, लेकिन क्या हुआ कि जो 2019 में राष्ट्रपति थे नूर सुल्तान अजरबायोव, ठीक है, तो इन्होंने राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान कर दिया, ठीक है। फिर 2022 में फिर से कजाकिस्तान की राजधानी क्या हो गई है? अस्ताना हो गई है। याद रखना, कुछ समय के पहले ये क्या हो गई थी? नूर सुल्तान हो गई थी दो तीन सालों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र के औरंगाबाद और उस्मानाबाद शहर का नाम बदलकर क्रमशः क्या हो गया है? तो जो महाराष्ट्र का औरंगाबाद है ना, इसका नया नाम हो गया है संभाजी नगर और उस्मानाबाद का नया नाम हो गया है धाराशिव। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटे अनाज का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? तो मोटे अनाज जिसको मिलेट्स सुपर फ़ूड भी कहा जाता है, इसका नाम बदलकर हो गया है श्री अन्न। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेटर झूलन गोस्वामी के नाम पर किस स्टेडियम के एक स्टैंड का नाम रखने का ऐलान किया गया? तो देखिए दोस्तों, ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम जो है ये कोलकाता में है, ओके। और इस स्टेडियम में एक स्टैंड है, ठीक है, इस स्टैंड का नाम जो है झूलन गोस्वामी के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा डीबी पाटिल इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और डीबी पाटिल कौन थे? तो ये प्रसिद्ध राजनेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार मखाना का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? तो बिहार मखाना का नाम बदलकर कर दिया गया है मिथिला मखाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम बदलकर हाल ही में किस महान भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया? तो इंग्लैंड का है लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड और इस ग्राउंड का नाम किसी भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है। तो ये क्वेश्चन याद रखना, डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाएगा। किसके नाम पर रखा गया है? सुनील गावस्कर के नाम पर। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो यानी कि ट्रिपल बी का नाम बदलकर क्या रखा है? तो केंद्र सरकार ने ट्रिपल बी का नाम बदलकर रखा है F S I B. C option correct हो जाएगा। और डिटेल से समझें तो हाल ही में केंद्र सरकार ने ट्रिपल बी यानी कि बैंक बोर्ड ब्यूरो का नाम बदलकर एफ एस आई बी यानी कि फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो रख दिया है, ठीक है। और इसका गठन किया गया था 2016 में और इसका मुख्य काम क्या है? तो सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों एवं वित्तीय संस्थानों के निदेशकों एवं चेयरमैन की नियुक्ति करना इसका काम होता है। बताइए, तुर्की देश का भी नाम बदल गया है और तुर्की देश का नया नाम हो गया है तुर्किये। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदल दिया है, ठीक है।
और मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम जो है ये हमारे देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया। याद रखना मैनपुरी सैनिक स्कूल कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। ओके, और इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस राज्य में स्थित किभूतू मिलिट्री कैंप का नाम बदलकर देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया? तो याद रखना जो किभूतू मिलिट्री कैंप है इसका नाम देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया है। ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया? तो पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम हो गया है टंटिया भील रेलवे स्टेशन। ठीक है, और इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा, अच्छा जो पाताल पानी रेलवे स्टेशन है ना ये मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? इंदौर में। और इंदौर इंदौर को मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी कहा जाता है। इसी क्रम में बताइए कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और भोपाल में स्थित है हबीबगंज रेलवे स्टेशन। तो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नया नाम कर दिया गया है Rani Kamlapati railway station. Next हमारा क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या रखा है? प्रवासी भारतीय केंद्र जो कि कहाँ पर? नई दिल्ली में, और इसका नया नाम जो है सुषमा स्वराज भवन कर दिया गया है। नेक्स्ट है, विदेश सेवा संस्थान का नया नाम क्या हो गया है? तो विदेश सेवा संस्थान का नाम भी सुषमा स्वराज के नाम पर रखा गया। ठीक है, सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान, ये भी नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है, जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। नेक्स्ट है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अभी दो तीन एग्जाम में ये पूछा भी गया है। तो देखिए दोस्तों, जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है ना, ठीक है, मोदी जी ने इसका नाम बदल दिया है 6 अगस्त 2021 को, और ये देश का सर्वोच्च खेल सम्मान है। ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, और इसका नाम जो है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार कर दिया है मोदी जी ने। एक बार ये क्वेश्चन एग्जाम में डेट पूछी गई थी कि कब बदला गया, तो अगस्त 2021 में, और बदले गए नाम के साथ अब इस पुरस्कार में 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। और इसकी शुरुआत कब करी गई थी? दो हज़ार इक्यानवे बानवे में, और पहली बार ये पुरस्कार दिया गया था हमारे देश के शतरंज ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद को। ठीक है, पहले ग्रैंड मास्टर कौन है देश के? विश्वनाथ आनंद जो हैं ये पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, टेनिस के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो याद रखना फेड फेड कप जो है ये किससे संबंधित है? टेनिस से, और इसका भी नाम बदल दिया है और नया नाम जो है बिली जीन किंग कप कर दिया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ ने टेनिस में दिए जाने वाले फेड कप का नया नाम जो है बिली जीन किंग कप कर दिया है। ठीक है, और इस कप का नाम अमेरिका की महान महिला टेनिस खिलाड़ी बिली जीन को सम्मान देने के लिए किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर।
नेक्स्ट है, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम। और हम बात करें कि ये कहाँ पर स्थित है तो दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मोटेरा स्टेडियम जिसे सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता था, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ओके, और इसके बारे में तो सभी लोग जानते ही होंगे कहाँ पर ये स्थित है, तो ये गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है और ये भारत का, भारत का क्या पूरी दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फेसबुक का नया नाम क्या हो गया है? तो फेसबुक का नया नाम जो है ये मेटा कर दिया गया है, ठीक है। और फेसबुक जो है इसने अपनी क्रिप्टो करेंसी लिब्रा का भी नाम बदल दिया है। तो फेसबुक की क्रिप्टो करेंसी लिब्रा का नया नाम जो है ये डाइम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सरकार के द्वारा हरिजन शब्द पर पाबंदी लगाकर कौन सा शब्द इस्तेमाल करने की घोषणा करी गई? करेक्ट आंसर हो जाएगा दिल्ली सरकार ने घोषणा करी है कि हरिजन शब्द की जगह पर डॉक्टर अंबेडकर शब्द का इस्तेमाल किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरलाइन कंपनी गो एयर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो गो एयर का नाम बदलकर कर दिया है गो फर्स्ट, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या कर दिया गया है? तो अफगानिस्तान देश का नया नाम हो गया है इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और राजधानी क्या है अफगानिस्तान की? तो काबुल यहाँ की राजधानी है। और करेंसी क्या हो जाएगी? तो अफगानी जो है ये करेंसी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्मार्ट ग्राम योजना का नाम आर एस पाटिल के नाम पर रखने की घोषणा करी है? तो दोस्तों महाराष्ट्र सरकार की योजना है स्मार्ट ग्राम योजना, ठीक है, और इसका नाम जो है ये आर एस पाटिल के नाम पर रखने की घोषणा करी है महाराष्ट्र सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मर्ज कर दिया है, ठीक है, और एक नया टीवी चैनल लॉन्च किया है, किस नाम से? संसद टीवी नाम से एक नया चैनल लॉन्च किया है पीएम मोदी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम कैबिनेट ने राजीव गांधी नेशनल पार्क का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो राजीव गांधी नेशनल पार्क का नाम बदलकर जो है औरंग नेशनल पार्क रखा गया, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर राजा शंकर विश्वविद्यालय कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा एकता नगर रेलवे स्टेशन, ठीक है। और याद रखना ये कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रसिद्ध पर्यटन स्थल माउंट हैरियत का नाम परिवर्तित करके माउंट मणिपुर कर दिया गया है। आपको बताना है कि ये पर्यटन स्थल है ये कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये पर्यटन स्थल जो है ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में एक चौराहे का नाम डॉक्टर हरिवंश रा, राय बच्चन के नाम पर रखा गया? तो देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पोलैंड देश है, ठीक है, एक देश है कौन सा? पोलैंड, ठीक है। तो पोलैंड देश का एक शहर है ब्रोकला शहर, ठीक है, यहाँ पर एक चौराहा है, इसका नाम बदलकर डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर किया गया है। राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान यानी कि एनआरटीआई का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों गति शक्ति विश्वविद्यालय इसका नया नाम हो गया है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात के वडोदरा में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट रखने की घोषणा करी है? तो गुजरात सरकार ने घोषणा करी है ड्रैगन फ्रूट का नया नाम कमलम फ्रूट रखा जाएगा। बताइए केंद्र सरकार ने मिड डे मील योजना का नया नाम क्या कर दिया है? तो मिड डे मील योजना का नाम पीएम पोषण योजना कर दिया गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और हम बात करें तो वर्तमान में कक्षा एक से कक्षा आठवीं तक चलाई जा रही है मिड डे मील योजना, ठीक है। और केंद्र सरकार ने इसका नाम बदलकर पीएम पोषण योजना कर दिया है और वर्तमान में इस योजना के तहत लगभग ग्यारह दशमलव आठ शून्य करोड़ छात्रों को भोजन वितरित किया जा रहा है। और मिड डे मील योजना की शुरुआत हमेशा पूछी जाती है, कब से हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे से। और इसका लक्ष्य क्या है? प्राथमिक स्कूल के छात्रों को कम से कम एक बार पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना। याद रखना, इसका लक्ष्य है पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना, ना कि भोजन पानी पानी और थोड़ी सी दाल मिला के दे देना, ये इसका लक्ष्य नहीं है। कुछ ना कुछ पोषक तत्व उसमें होना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा स्काई का नया नाम क्या हो गया है? तो टाटा स्काई का नया नाम हो गया है टाटा प्ले। नेक्स्ट है, राजस्थान के मियांवाड़ा रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महेश नगर हॉल्ट। नेक्स्ट है, सिक्किम के जवाहरलाल नेहरू रोड का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी मार्ग। नेक्स्ट है, सेना खेल संस्थान जो कि पुणे में है का नाम किसके नाम पर रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा जेवलिन थ्रोअर यानी कि भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा के नाम पर। नेक्स्ट है, हिसार हवाई अड्डा जो कि हरियाणा में है का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो काकोरी कांड का नाम हो गया Kakori train action, B option सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें तो स्वच्छ भारत अभियान का नया नाम क्या हो गया है? स्वच्छ भारत अभियान सबसे पहले इसकी शुरुआत पता रहनी जरूरी है। 2 अक्टूबर 2014 को इसकी शुरुआत करी गई थी और इसका नया नाम जो है ये हो गया है सुंदर भारत अभियान, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रामगंगा नेशनल पार्क। देखिए दोस्तों, जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब करी गई थी? तो 1936 में स्थापना करी गई थी। और जब इसकी स्थापना करी गई थी ना, उस समय इसका नाम था हैली राष्ट्रीय उद्यान। क्या? हैली राष्ट्रीय उद्यान इसका नाम था। फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में एक बार फिर से नाम बदला और इसका नाम जो है उन्नीस सौ सत्तावन में जिम कार्बेट कर दिया गया और अब इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम किया गया। अभी मध्य प्रदेश के दो तीन स्थानों के नाम बदले, जैसे होशंगाबाद का होशंगाबाद जिले का नया नाम हो गया है नर्मदापुरम। होशंगाबाद जिले की ही एक नगर पंचायत है बाबई, तो बाबई का नाम माखनपुर कर दिया है, क्योंकि आप आप लोगों ने पढ़ा होगा ना, जो कवि थे माखनलाल चतुर्वेदी, तो माखनलाल चतुर्वेदी की जन्म स्थली है होशंगाबाद की बाबई, इसलिए इसका नाम माखनपुर किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, दिल्ली के पर्यावरण भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो पर्यावरण भवन का नाम जो है पंडित दीनदयाल अंत्योदय भवन रखा गया है। विदेश संचार निगम लिमिटेड यानी कि वीएसएनएल का नया नाम क्या हो गया है? तो वीएसएनएल का नया नाम जो है ये हो गया है टीसीएल यानी कि टाटा कम्युनिकेशन लिमिटेड। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रुचि सोया इंडस्ट्री का नया नाम क्या हो गया है? तो रुचि सोया इंडस्ट्री का नाम पतंजलि फूड्स लिमिटेड हो गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका नया नाम हो गया है बदलाव, ठीक है। और ये जो बदलाव टर्म है इसका भी फुल फॉर्म है, इसका फुल फॉर्म होता है बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी, ठीक है। तो बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। अच्छा, ये जो अभियान है ये कब शुरू किया गया था? तो जनवरी 2015 में शुरू किया गया था माननीय मोदी जी के द्वारा। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले के तेलिया अफगान गांव का नाम बदलकर क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा तेलिए शुक्ल इसका नाम हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम योजना का नाम बदलकर क्या किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की गोरखपुर की नगर पालिका परिषद मुंडेरा बाजार का नया नाम क्या हो गया है? तो मुंडेरा बाजार का नया नाम हो गया है चोरी चोरा। नेक्स्ट है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो जो मंकी पॉक्स वायरस था ना, इसका नाम बदलकर एम पॉक्स कर दिया गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए किस राज्य ने चिपी ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर रखने का फैसला किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र की सरकार ने। और ये बैरिस्टर नाथ पाई की बात करें, ये कौन थे? तो ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और समाजवादी थे। बताइए हाल ही में मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत गार्डन कर दिया है। आपको बताना है कि मुगल गार्डन कहाँ पर स्थित है। दोस्तों मुगल गार्डन जो है ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है, और इसका नाम बदलकर अमृत गार्डन कर दिया गया है, ठीक है। मुगल गार्डन दिल्ली में राष्ट्रपति भवन परिसर में ही स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने अपनी पार्टी तेलंगाना राष्ट्र समिति का नाम बदलकर क्या रखा है? तो देखिए दोस्तों, जो तेलंगाना के पहले सीएम नहीं थे के चंद्रशेखर राव, अभी तो रेवंत रेड्डी बन गए ना कांग्रेस के, तो के चंद्रशेखर राव की पार्टी है तेलंगाना राष्ट्र समिति, इसको शॉर्ट में टी आर एस कहते हैं, ठीक है।
और इसका नाम बदला गया और इसका नाम रखा गया भारत राष्ट्र समिति। शॉर्ट में इसको क्या कहेंगे? वीआरएस इसको शॉर्ट में कहेंगे। ओके, तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी महत्वपूर्ण नाम बदले गए थे, चाहे वो स्थानों के नाम हो, रेलवे स्टेशनों के नाम हो, ठीक है, कुछ भी हो, बदले गए नाम जो टॉपिक है ना उसको हमने कंप्लीट डिस्कस कर लिया है। यदि आप इसी प्रकार से सारे टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं Current Affairs के, और तो आप हमारी eBook को परचेस कर सकते हैं। इस eBook के अंदर Current Affairs के सारे ट्रेंडिंग टॉपिक तो आपको मिल ही जाएंगे, प्लस में आपको मंथली Current Affairs मिल जाएगा। ठीक है, यानी कि जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हैं आपको सारे मिल जाएंगे। Static GK की रामबाण eBook लॉन्च हो गई, इसको भी आप परचेस कर सकते हैं। यूपी की तैयारी यदि आप कर रहे हैं तो यूपी जीके प्लस यूपी का ही करंट आपको एक ही बुक, eBook में मिल जाएगा। और इन सारी eBook का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं यही कहूँगा कि अपनी स्टडी को मजबूत यदि करना है, एग्जाम में सिलेक्शन यदि लेना है, तो हमारी इन सभी eBook को आप परचेस कर लीजिए। ओके, एक क्वेश्चन आपको छोड़कर जा रहा हूँ, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम क्या हो गया है। चार ऑप्शन आपको दिखे, दिख रहे होंगे, आंसर लगाइए कमेंट सेक्शन में। और वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा ही होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में दबा लीजिए बेल आइकन, ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। इसी प्रकार से और भी ट्रेंडिंग वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी आपको आई बटन में, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को आप जरूर देख लीजिए। Thank you दोस्तों, बा-, बाकी आपके बहादुर सर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विदा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।